Hello friends, B L J tech education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है मयंक गोयल और मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि c language के अंदर हम डेटा टाइप का क्यों यूज़ करते हैं और क्या इसका महत्व है c language के अंदर। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। पहले जानते हैं कि डेटा टाइप होते क्या हैं। ठीक है, C data types. In the C programming language, data types refer to an extensive system used for declaring variables or functions of different types. मतलब c language के अंदर data types जो है एक एक्सटेंसिव सिस्टम होता है जो कि डिक्लेयर करता है वेरिएबल और फंक्शन को ऑफ different types. हमारे c language के अंदर कई सारे डेटा कई सारे data types होते हैं। ठीक है, कई सारे वेरिएबल्स होते हैं, फंक्शंस होते हैं। जैसे कि हमारा कीवर्ड्स है इंटीजर, ठीक है, तो उसको एक्सटेंसिव उसका एक्सटेंसिव सिस्टम के अंदर जो उसका एक्सटेंशन है वो है परसेंटेज डी। ठीक है, डी यूज़ करते हैं हम उसको कहीं पे प्रिंट कराने उसके लिए क्या कहते हैं यूज़ करने के लिए। अगर उसे कहीं प्रिंट कराना है तो हमें परसेंटेज डी डी देना पड़ता है। ठीक है, आगे प्रोग्रामिंग में आपको बताऊंगा मैं ये चीज़। ठीक है, तो ऐसी कई सारे सब चीज़ के अलग अलग होते हैं ये। जैसे हम बहुत से एक्सटेंशन होते हैं, जैसे कोई इमेज है तो उसका dot P N G extension होता है और डॉट जे पी जी होता है, कोई गाना डॉट एम पी थ्री होता है, कोई movie dot M P four होता है। वैसे ही सी सी data types के अलग अलग अपने अलग अलग एक्सटेंशन होते हैं, अलग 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 कीवर्ड्स के। ठीक है, तो आइए देखते हैं, आगे देख पढ़ते हैं। The types variable determines how much space it occupies in storage and how the bit pattern stored interpreted. ये types जो है वेरिएबल के वो बताते हैं हमें कि ये जो हमने यूज़ कर रहे हैं, इसे जिस टाइप का हम यूज़ कर रहे हैं वो हमारे मेमोरी में कितना स्पेस ऑक्यूपाई करेगा। ठीक है, कितना स्पेस वो लेगा। हर एक डेटा टाइप का अपना अलग अलग स्पेस साइज होता है। ठीक है, और कई बार वो डिपेंड करता है आपके सिस्टम के ऊपर, आपके प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड भी करता है। कई बार कई बार ऐसा होता है कि कोई प्रोसेसर किसी चीज़ को दो बाइट में लेता है, ठीक है, और कोई कोई प्रोसेसर उसी उसी चीज़ को चार बाइट में लेता है। वो आपको प्रोसेसर पर डिपेंड करता है सी पी यू के। ठीक है, तो चिंता नहीं करना आपकी कहीं आपको चार दिखा रहा हो तो कहीं आपको दो दिखा रहा हो, क्योंकि मैंने कई बार प्रैक्टिकल करे थे तो उसमें कई जगह दो दिखा रहा था, कई जगह चार दिखा रहा था वो। ठीक है, तो इससे चिंता नहीं करना, वो प्रोसेसर के ऊपर भी डिपेंड करता है कई कई बार। ठीक है, तो आइए चेक करते हैं। The types in C can be classified as follows. आगे चेक करते हैं। ठीक है, यहाँ देख सकते हो आपके सामने एक टेबल दे रखी है, यहाँ पर कितने टाइप के होते हैं आपके data types और उनके डिस्क्रिप्शन, ठीक है। basic data types का होता है, सबसे पहला है basic data types आपके सामने ये, ठीक है। basic data types इसके अंदर आपको कंटेन होते हैं इंटीजर टाइप, फ्लोटिंग टाइप, ठीक है, integer type, float type, character type, ठीक है, ये सब इन चीज इसके अंदर कंटेन होते हैं basic data type के अंदर, ठीक है। सेकंड है हमारा इन्यूमरेटेड data types, ठीक है। इसका एक कीवर्ड आता है इनम नाम का, ठीक है, उससे शो करते हैं हम सेकंड को show enum enumerated data types को कहते हैं, इनम से शो करते हैं, ठीक है। थर्ड आता है टाइप वॉइड। वॉइड वो डेटा टाइप होता है जो कि कुछ वैल्यू रिटर्न नहीं करता, हमें कोई वैल्यू हमें ये नहीं देगा, ठीक है। इसके बारे में आपको आप प्रैक्टिकल करोगे कहीं आगे जाकर आपको कुछ चैप्टर के बाद आपको इसका पूरी तरह समझ में आएगा आपको वॉइड क्यों नहीं देता, क्या नहीं देता, क्यों, क्या रीज़न है क्यों नहीं दे पाते आपको कोई भी रिटर्न टाइप, ठीक है। तो आपको आगे आके पता चलेगी इसके लिए। और फोर्थ होता है हमारा pointer type, array type, structure type, union type and function type. ये डिराइव्ड data types होते हैं जो कि यूजर डिफाइंड होते हैं, हम इसे खुद डिफाइन करते हैं इस डेटा टाइप को। ये basic data types तो पहले से डिफाइंड होते हैं, इन्यूमरेटेड टाइप्स भी basic data types पहले से डिफाइंड होते हैं, और इन्यूमरेटेड हो गया, डिराइव्ड data types हो गया और टाइप, ठीक है, इन्हें हम खुद डिफाइन करते हैं। वॉइड सब तीन तीनों को हम खुद डिफाइन करते हैं, यूजर डिफाइंड होते हैं ये, और basic data type ये पहले से ही डिफाइंड होते हैं, बेसिक वाले जो होते हैं, और ये तीनों जी आखिरी तीनों बच्चे हैं ये ये यूजर डिफाइंड होते हैं, इसे हम खुद डिफाइन करते हैं, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। Integer types, integer data types कैसे होते हैं, ठीक है। इसमें आपको स्टिक टेबल दिखा रखी है छोटी सी पहले, और आगे नीचे है इसके टाइप है करेक्टर, ठीक है। स्टोरेज साइज कितना इसका वन बाइट होता है, ठीक है। ये वन बाइट स्टोरेज साइज लेता है मेमोरी के अंदर, ठीक है। इसका साइज वन बाइट होता है, मतलब एट बिट, ठीक है। और इसकी रेंज क्या होती है, माइनस वन ट्वेंटी एट से लेकर पॉजिटिव वन ट्वेंटी सेवन तक, ठीक है, और जीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव तक ये इसकी वैल्यू की रेंज होती है। इतने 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 तक करेक्टर ले सकता है ये, ठीक है। सेकंड टाइप है हमारा अनसाइंड करेक्टर डेटा टाइप, ठीक है। ये भी वन बाइट लेता है मेमोरी के अंदर, और इसकी जो वैल्यू होती है वो जीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव तक होती है। इसके अंदर ऊपर वाले के अंदर करेक्टर करेक्टर डेटा टाइप के अंदर नेगेटिव से शुरू होकर पॉजिटिव तक भी थी, ठीक है, लेकिन अनसाइंड करेक्टर के अंदर सिर्फ जीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव तक होती है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट, अभी हमने अनसाइंड पढ़ा था, अब साइंड है, ठीक है। साइंड करेक्टर ये वन बाइट होती है, ये भी वन ट्वेंटी एट माइनस लेकर पॉजिटिव वन ट्वेंटी एट तक होती है, ठीक है। अनसाइंड जो होती है वो जीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव वो पॉजिटिव पॉजिटिव में होती है, लेकिन जो साइंड होती है वो नेगेटिव से लेकर पॉजिटिव तक होती है, ठीक है। आता हम integer data types. Integer data type मैंने आपको दिखाया था नहीं, आप बताया था कई बार आपको दो लेगा बाइट तो कई बार चार लेता है बाइट, वो ये आपके प्रोसेसर पर डिपेंड करता है, ठीक है। डेटा टाइप दो और चार बाइट लेता है, कई बार दो लेता है तो कई बार चार लेता है, वो प्रोसेसर के ऊपर आपके डिपेंड करता है कि आपका प्रोसेसर कितने कैसे कैसे उसे हैंडल करता है, ठीक है, आपकी प्रोग्रामिंग को। और इसकी वैल्यू होती है माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर पॉजिटिव बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक, ठीक है। और माइनस दो हज़ार एक सौ सैंतालीस से लेकर, ये तो बहुत है अभी, ठीक है, ये इतना ज़्यादा है, इसको पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा, आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ से लेकर नेगेटिव से लेकर पॉजिटिव तक इतना होता है। अगर दो बाइट करेक्टर है, दो बाइट इंटीजर है, तो आपका इतना लेगा वो बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर नेगेटिव पॉजिटिव बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक, ठीक है। अगर वो फोर बाइट में पहुंच जाता है आपका प्रोसेसर प्रोग्रामिंग का, तो आपको वो इतना बाइट देगा, ठीक है, इतना वो रेंज देगा वैल्यू की। अब आते हैं अनसाइंड इंटीजर पर। अनसाइंड इंटीजर भी दो बाइट ले सकता है या चार बाइट ले सकता है, डिपेंड करता है आपके प्रोसेसर पर। उसकी वैल्यू रेंज होगी जीरो से लेकर पॉजिटिव पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस तक, और जीरो से लेकर ये आपको दिखा रखा है वैल्यू इतनी है, ठीक है, यहाँ तक। अगर चार बाइट होगी और दो बाइट होगी तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। आते हैं हम शॉर्ट पर। अब शॉर्ट डेटा टाइप्स ये आपको दो बाइट लेता है सिर्फ, ठीक है, और इसकी वैल्यू होती है बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ नेगेटिव से लेकर बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक पॉजिटिव में, ठीक है। अनसाइंड शॉर्ट दो बाइट लेता है आपका और जीरो से लेकर पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस तक लेता है, ठीक है। ये पॉजिटिव पॉजिटिव में लेता है सिर्फ अनसाइंड जो होता है। Long data type, long data type चार बाइट लेता है, ठीक है, पूरा आपको इसमें कोई प्रोसेसर में चेंज नहीं होगा आपका, सिर्फ चार ही बाइट लेगा इसके अंदर, ठीक है। और इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू है आपके सामने ये, यहाँ से लेकर नेगेटिव से इतनी पॉजिटिव तक, ठीक है। और अनसाइंड लॉन्ग लेगा आपका, वो भी चार बाइट लेगा और उसकी जो वैल्यू होगी वो पॉजिटिव में होगी जीरो से लेकर इतनी तक, ठीक है। अब चलते हैं next. To get the exact size of a type or a variable on a particular platform, you can use the size of operator. अगर हम किसी भी डेटा टाइप या फिर किसी भी वेरिएबल का जो हमने डिफाइन किया है इन आइडेंटिफायर का अगर हम जानना चाहते हैं उसका साइज, तो हम उसके लिए साइज ऑफ ऑपरेटर यूज करते हैं, ठीक है। किसी भी डेटा टाइप का साइज जानने के लिए, किसी भी आइडेंटिफायर का टाइप, वो आइडेंटिफायर का साइज जानने के लिए हम type of operator, size of operator की मदद लेते हैं, ठीक है। और उसका एक एग्जांपल आपको मैं अभी करके दिखाऊंगा, वैसे तो यहाँ पे दे रखा है मैंने, ठीक है, लेकिन मैं आपको उसको करके भी दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर पहले हमने अपना अभी आपको पूरा क्लासीफाई करूँगा इसे, ठीक है। उससे पहले आपको पूरा, पूरा प्रोग्राम करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिया हमने size of integer type, integer type, ठीक है। और मैं आपको बताता कि इंटीजर के लिए हम परसेंटेज डी लेते हैं, ठीक है। इसे कर दिया हमने साइज ऑफ ऑपरेटर। मैंने आपको बताया था अभी साइज ऑफ ऑपरेटर का यूज करते हैं हम किसी भी डेटा टाइप का साइज जानने के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर लिखते हैं हम I N T int type, इसे कर दिया हमने बंद। नेक्स्ट आ गए हम P R I N T F print F. हम साइज जानते हैं size of F L O A T float type percentage D, size of F L O A T float. अभी इस फाइल को कर देते हैं हम सेव, ठीक है। पहले कंपाइल करके देखते हैं इसे, कंपाइल एंड रन। उससे पहले हमने उसने मान लिया हमसे साइज ऑफ, ठीक है, साइज ऑफ हमने इस फाइल का नाम दे दिया, सेव कर दिया। अब इसको कंपाइल करा दिया हमने। आप देख सकते हैं यहाँ पर साइज ऑफ इंटीजर टाइप चार आया और साइज ऑफ फ्लोट टाइप भी चार आया। और हमारी टेबल के अनुसार इसको हम अभी देखेंगे ये सही है ये गलत था, ठीक है।
Integer two और फोर लेता है, ठीक है। यहाँ पे आपको फ्लोट नहीं दिया गया है तो आप देख सकते हो फ्लोट में चार ही लेता है वो, ठीक है। कंपाइल रन, ठीक है। इंटीजर ने चार लिया है क्योंकि मेरे पास चार ले सकता है इसे, तो चार लिया इंटीजर ने, वरना कहीं और टू लेता है, ठीक है। और size of float type four है, ठीक है। और आप ये पूछ रहे होगे कि मैंने आपसे कहा था कि फ्लोट सबके अलग अलग डेटा होते हैं तो उनके अलग अलग एक्सटेंशन भी होते हैं, तो यहाँ पर मैंने परसेंटेज डी और परसेंटेज डी क्यों लिया है, ठीक है। वो परसेंटेज डी और परसेंटेज इसलिए लिया है क्योंकि हमारा ये इंटीजर वैल्यू ही देगा, फ्लोट वैल्यू जो आती है वो इंटीजर ही आती है एक तरह से, क्योंकि फ्लोट फ्लोट का मतलब होता है जैसे परसेंट डॉट डेसिमल नंबर जो होते हैं, और डेसिमल नंबर आपको उसी में मिलेंगे इंटीजर टाइप में भी, ठीक है। जैसे three point five, three point six, three point seven, ten point nine, सब चीज़ ये डेसिमल में है लेकिन है इंटीजर टाइप में, ठीक है। तो इसलिए इसमें परसेंटेज डी लिया है, और इंटीजर टाइप तो इंटीजर टाइप है ही, इसलिए परसेंटेज उसमें डी लिया हमने। तो कंफ्यूज नहीं होना आप लोग कि मैं परसेंटेज डी यहाँ पे क्यों लिया है फ्लोट के अंदर भी, क्योंकि फ्लोट के अंदर भी हमें इंटीजर टाइप ही मिलेंगे, ना कि करेक्टर और अलग टाइप मिलेगा, इसलिए हमें परसेंटेज डी ही यूज़ करते हैं फ्लोट टाइप के अंदर भी, ठीक है। और आपको लग रहा होगा कि ये इतना डेंस अलग अलग क्यों नहीं आ रहा, तो इसके अंदर हम स्लैश एन यूज़ कर सकते हैं नेक्स्ट टाइम के लिए, ठीक है। अब इसे कंपाइल करा के देखते हैं, कंट्रोल सेव करके और इसे रन करा के देखते हैं, ठीक है। प्रिंट एफ दिखा दिया उसने प्रोग्राम, ठीक है। एक सेकेंड एरर दिखा दिया उसने भी, क्योंकि हमने इसे गलत जगह ले लिया, इसे हम लेना चाहिए थे हमें यहाँ पर, ठीक है, स्लैश एन। और यहाँ पर कंट्रोल सेव करके अब देखते हैं, अब एरर तो नहीं आ रहा, ठीक है। अब एरर नहीं आया हमारा, ठीक है। अब अब इसे हमें यहाँ से नीचे हटाना है क्योंकि यहाँ पे देखो फोर और साइज एक जैसा लग रहा है, तो इसे हमें हटाने के लिए यही कर रहा था मैं इसमें, इसके लिए हमें यहाँ पर स्लैश एन देना पड़ेगा, ठीक है। कंट्रोल सेव कर दिया यहाँ पर हमने, दोबारा से इसे रन कर दिया। देखा आपने, अभी आ गया हमारा नीचे को, इसको ये अलग आ गया, इसको भी अलग दिखा दिया। इसको करने के लिए हमें कंट्रोल में स्लैश और एन यूज़ करना पड़ता है अगर हम किसी चीज़ को भी न्यू लाइन में लाना चाहते हैं, ठीक है। न्यू लाइन करेक्टर के लिए हमें स्लैश एन यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। Thank you friends, thank you so much. Please subscribe my channel and like this video and share it with your friends. Thank you so much friends.
Thanks friends for watching.